तो दोस्तो आज के वीडियो में हम सिखेंगे ये लेडी वॉल्व की life को और ज्यादा कैसे बढ़ा है यानि कि लेडियव की शुरक्षा हम ज्यादा lifetime तक कैसे कर सकते हैं तो इसी का connection हम इस बोड में बताने वाले हैं तो दोस्तों बने रहे हैं वीडियो के साथ और देखते रहे हैं और देखिए सबसे पहले तो हम एक वायर लेंगे और दो स्विच को आपस में नेचे वाले को हम सोट करा देंगे तो दो सीच का सौटिंग इसलिए कर रहे हैं कि हम इसमें दो ऐसरी बहुक्स लगा क्याम आपको दिखाएंगे तो यह दो स्विच दो ड़ी के लिए और पाइपन सोकेट के बगल में जो सुच है तो इसे हम फाइपन सोकेट के लिए यूज करेंगे तो चलिए अब इसमें हम बालव होलडर का कनेक्शन कर लेते हैं और यह हमारा होलडर है दिखा देते हैं आपको और पीछे करके तो देखिए होल्डर है और इसका जो वायर है होल्डर में कनेक्ट है पहले से तो लाल वाले को हम फेस मानते हैं तो उपर में चले उपर वाले के इसके टर्मिनल पर सुच के हम इसे कनेक्ट कर देते हैं फेस को होल्डर का और दूसरे होल्डर का जो फेस है तो इसे भी हम दूसरे स्विच के ऊपर वाले टर्मिनर पर इसे कनेक्ट करेंगे है तो यह हमारे कनेक्शन हो गए होल्डर के और फाइप रखना है में पाउर सप्लाई से तो फाइप इन सोकेट पर एक वाइर लगाते हैं और यहां से हम फाइप रिंट को यह फेस्वाले पॉइंट पे हम इसे जुवाइंट कर देंगे तो इस तरह से फाइफन सोकेट के अगभी हमारा कनेक्षन हो गया फेस का और इसके बाद में हम लेते हैं डाई मेंपडी का कंडेंसर और डाई मेंपडी के कंडेंसर से हम यह दूनों LED वल्ब का कनेक्शन करेंगे तो इसके नीचे वाले टर्मिनल पे हम इसे कनेक्ट कर देंगे कंडेंसर का एक वायर जो कि हमारा डाई मेंपडी का है और इस कंडेंस और यहीं पर हमें में पाउर सप्लाई देनी है तो में पाउर सप्लाई भी हम कनेक्ट करेंगे यानि कि कंडेंसर का वायर और स्विच का नीचे वाला पॉइंट तो यहीं पर हमें में पाउर सप्लाई देनी है तो यहां से में पाउर सप्लाई हमारे कंडेंसर से होके चला ज हो यह देख सकते हैं इस तरह से सप्लाइस में आ रही है तो यह जो कंडेंसर है यह आपके एलेडी बॉल्ब को प्रोटक्शन देगा और हमारी जो एलेडी बॉल्ब है यह खराब जल्दी नहीं होगी ज्यादा दिन तक चलेगी क्योंकि वोल्टे जो अपडाउन होता रहता ह है तो उसको यह कंड्रोल कर लेगा और न्यूटल का कनेक्शन देख लेजिए दोनों यह लेडी बॉल्ब का न्यूटल और यहां पर एक में न्यूटल तीनों को आपस में जोड़के इसे फाइप इन्सव गड़के न्यूटल अले पॉयल्ट पर हम कनेक्ट करेंगे तो च कंडेंसर भी चार्ज हो जाता है कभी-कभी तो इसको चार्जिंग वरके लिए क्या करेंगे कि अगर दुबार हमें इस वोड में काम करना है तो बोड को बोड की शप्लाई को कट करके कंडेंसर का बहुत जो आएर यहां जहां लगा हुआ है तो वहांवान से इसको हम सोट करा लेंगे तकि कंडेंसर का जो चार्ज है वो डिस्चार्ज हो जाए फिर हम इस बोड में काम कर सकते हैं दुबरा तो चलिए हम इसमें बल्ब लगाते हैं और आपको चेक करके दिखाते हैं तो एक लेडी बल्फ है 98 Cart ie और 08 के है तो हमसे दिखाने के लिए आपको दिखा रहे हैं वहसा नौइड की आप 2 3 लचीस है जबला सकते हैं और यह सो वाट की बल्फ है तो इससे हम फंप स्वक्ट चेकर पопस देता हैं आपको तो यह डाउरिक्ट है तो देखेंगा यह फुल यह फुल जल रहा है क्योंकि सप्प्लाइ डारेक्ट तेखे और ईदेखिए बल्ब का जो रोशनमय कोई दिकस्ट नहीं है और जीरवाच मनिंग कोए दिकस्ट नहीं है तो से क्या होगा लाइफ की यist प्रौटा जाएगे जाया दिन तक चलेगी और जल्दी खराब नहीं होगी तो दोस्तों मिलते हैं अगले वोडियो में तब तक के लिए नमस्कार